Rajasthan royal versus RCB के बीच होने वाला है मुकाबला। राजस्थान बेंगलोर के बीच ये मुकाबला वानखेड़े स्टेडियम में होगा, जिसमें आपको वानखेड़े स्टेडियम की पिच रिपोर्ट की बात करें तो बैटिंग पिच होने वाली है। शॉर्ट बाउंड्री यहाँ की है, छोटी बाउंड्री है, तो यहाँ पर चौके छक्के ज़्यादा लगने की संभावना है। फास्ट आउटफील्ड है, तो यहाँ का जो गेंद है मैदान के बाद बहुत ज़्यादा पास जाएगी और हाई स्कोरिंग मैचेस यहाँ पर होने वाले हैं इस मैदान पर। तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आपकी जो टीम कॉम्बिनेशन है वो कैसा रहने वाला है और यहाँ पर ग्रांड लीग और स्मॉल लीग के लिए जो कैप्टन और वाइस कैप्टन है वो आपके लिए कौन सा सेलेक्ट यहाँ पर करना होगा और कौन सा आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकता है। यहाँ पर हम बात करें यदि इस मैच की, तो यहाँ पर आपको देखिए पॉइंट कॉम्बिनेशन यहाँ का बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट होने वाला है, क्योंकि इस मैच में पॉइंट कॉम्बिनेशन नहीं बैठ रहा है। आप जिस खिलाड़ी को लेना चाह रहे हैं वो खिलाड़ी यहाँ पर आप ले नहीं सकते, क्योंकि पॉइंट की यहाँ पर बहुत ज़्यादा गड़बड़ी चल रही है। तो यहाँ पर हम बात करते हैं सबसे पहले RCB वर्सेज राजस्थान के बीच होने वाले इस मैच के बारे में। तो यहाँ पर प्लेयर्स प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ पर प्रोटेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आप बटलर को ले सकते हैं। राजस्थान रॉयल्स के जो जॉस बटलर है उन्होंने बहुत बेहतरीन पारी खेली थी पिछले मैच में, जो कि 100 रन की पारी हुई थी और शतक यहाँ पर मारा था जॉस बटलर ने और यहाँ पर 35 रन किए थे पहले मैच में। वही राजस्थान की बात करें तो राजस्थान रॉयल्स अपने दोनों मैच जीत चुकी है और यहाँ पर आरसीबी की बात करें तो आरसीबी अपने दोनों मैच हार चुकी है। तो यहाँ पर राजस्थान के हौसले बुलंद है और आरसीबी अपनी पहली जीत यहाँ पर लेना चाहेगी। तो इसके बारे में हम बात करते हैं संजू सैमसंग के। तो संजू सैमसंग ने अच्छा प्रदर्शन किया, पचपन रन किए थे पहले मैच में और सेकंड मैच में तीस रन का स्कोर यहाँ पर किया। दिनेश कार्तिक ने इतना अच्छा नहीं किया है, बट दिनेश कार्तिक ने पिछले जो मैच हुआ था उसमें चौदह रन बनाए थे और पहले मैच में बत्तीस रन की यहाँ पर पारी खेली थी। बट यहाँ पर हम बात करने वाले हैं बैट्समैन की, तो यहाँ पर बैट्समैन कॉम्बिनेशन की बात करें तो यहाँ पर विराट कोहली को आपको लेना होगा, क्योंकि विराट कोहली अच्छी फॉर्म में तो नहीं है, बट यहाँ पर विराट कोहली अच्छा कर सकते हैं इस मैच में, क्योंकि 41 का स्कोर किया था पिछले मैच में और यहाँ पर ट्वेल्व रन बनाए थे अभी गए हुए मैच के अंदर। डुप्लेसिस की बात करें तो डुप्लेसिस ने एटी का स्कोर किया था फर्स्ट मैच में, सेकेंड मैच में पाँच यहाँ पर बनाए थे डुप्लेसिस ने। तो आप यहाँ पर विराट कोहली को ले सकते हैं और डुप्लेसिस को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं आरसीबी की तरफ से। बात करते हैं हेटमेयर की, तो आप हेटमेयर को यदि आप लेना चाहते हैं तो आप हेटमेयर को सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे, क्योंकि पॉइंट कॉम्बिनेशन में आपका हेटमेयर यहाँ पर अच्छा नहीं बैठ पाएगा। बत्तीस और चौदह का स्कोर किया था हेटमैन ने। इसके बारे में बात करें जायसवाल को आप यहाँ पर ले सकते हैं, जो कि राजस्थान रॉयल्स के बीस रन का स्कोर किया था पिछले मैच में और दो रन बनाए थे सेकंड मैच में। यहाँ पर तीन बैट्समैन आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके बाद में ऑलराउंडर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पर आप ले सकते हैं हसरंगा को आप ऑलराउंडर के अंदर ले सकते हैं, जो कि आरसीबी का हसरंगा है। यहाँ पर चार विकेट के साथ यहाँ पर टॉप पर है हसरंगा, तो चार विकेट हसरंगा ने लिए, तो यहाँ पर हसरंगा आपके लिए बेहतरीन फॉर्म में है और पिछले वाले जो पहला मैच हुआ था उसमें एक विकेट हसरंगा ने यहाँ पर लिया था। बैटिंग सेक्शन बॉलिंग सेक्शन की बात करें तो यजुवेंद्र चहल का जो है बहुत अच्छा चल रहा है, क्योंकि यजुवेंद्र चहल ने यहाँ पर राजस्थान तरफ की तरफ से पांच विकेट लेकर टॉप पर बने हुए राजस्थान में यजुवेंद्र चहल। तो यजुवेंद्र चहल को आप बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर सेलेक्ट जरूर कीजिएगा। अश्विन की बात करें तो अश्विन को आपको लेना होगा, क्योंकि अश्विन यहाँ पर पॉइंट सेक्शन में बैठ रहे हैं अच्छी तरीके से।
तो आप यहाँ पर अश्विन को सेलेक्ट कर सकते हैं या आप पटेल को भी यहाँ पर ले सकते हैं। बेंगलुरु के पटेल ने दो विकेट लिए थे, अश्विन ने अभी तक कोई विकेट यहाँ पर नहीं लिया है फिलहाल, पर अश्विन ने एक विकेट लिया है। अश्विन यहाँ पर आपके लिए बेहतरीन साबित हो सकते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं तो सिराज की बात करते हैं तो सिराज को आप ले सकते हैं। यहाँ पर सिराज ने तीन विकेट अभी तक की है, बेंगलुरु की तरफ से तीन विकेट लिए सिराज ने। इसके बारे में बात करते हैं सिराज के बाद में तो आप ए दीप को ले सकते हैं, क्योंकि ए दीप ने भी तीन विकेट यहाँ पर टोटल लिया है बेंगलुरु की तरफ से। तो आप दो जो है बेंगलोर की तरफ से ले सकते हैं और यहाँ पर बात करें तो तीन आ, एक आप यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन में राजस्थान की तरफ से सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि राजस्थान की बॉलिंग इतनी, सैनी को आप चाहे तो सेलेक्ट कर सकते हैं, सैनी ने दो विकेट हासिल किए। बोल्ट और कृष्णा को आप तीन तीन विकेट के साथ यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, बट यहाँ पर बोल्ट और कृष्णा आपके पॉइंट सेक्शन में फिट नहीं बैठ रहे, इसीलिए आप यहाँ पर बोल्ट को नहीं ले सकते, क्योंकि बोल्ट यहाँ पर अच्छा प्रदर्शन। हर्जल वुड को आप यहाँ पर ले सकते हैं, बट ये भी आपके पॉइंट सेक्शन में नहीं बैठने वाले, नो पॉइंट यहाँ पर है तो यहाँ पर आप सेलेक्ट नहीं कर पाएंगे इन्हें। इसके अलावा आप कृष्णा को यदि लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, कृष्णा ने अच्छा प्रदर्शन किया और तीन विकेट लिए। आप चाहे तो एम सिराज की जगह आप चाहे तो कृष्णा को सेलेक्ट कर सकते हैं, तो आप कृष्णा भी ले सकते हैं इसकी जगह, क्योंकि कृष्णा ने तीन विकेट किए हैं। राजस्थान का एक प्लेयर यदि आप बढ़ाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप कृष्णा को सेलेक्ट कर सकते हैं और राजस्थान के छः प्लेयर्स आपके पास हो जाने वाले हैं और आरसीबी के पाँच प्लेयर आपके पास यहाँ पर सेलेक्ट हो चुके हैं। इसके बारे में बात करते हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो संजू सैमसन को आप यहाँ पर कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हैं, बेहतरीन फॉर्म में है, ठीक है। यहाँ पर ग्रैंड लीग की बात करा तो संजू सैमसन आप ले सकते हैं और स्मॉल लीग यहाँ पर विराट कोहली को आप वाइस कैप्टन सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अच्छा खेल सकते हैं विराट कोहली इस मैच के अंदर। स्मॉल लीग में आप जोस बटलर को आप सेलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इनके पास कंपटीशन बहुत ज़्यादा है। यदि आप जोस बटलर को स्मॉल ग्रैंड लीग में लेते हैं तो आप यहाँ पर जो है आपका कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं बैठेगा, क्योंकि यहाँ पर ग्रैंड लीग में बत्तीस परसेंट के साथ यहाँ पर जोस बटलर को सबसे ज़्यादा सेलेक्ट किया गया है कैप्टन के लिए। तो यहाँ पर आपकी टीम जो है रैंक नहीं कर पाएंगी, क्योंकि बहुत सारे यहाँ पर जो कॉन्टेस्टर ने हैं यहाँ पर जोस बटलर को कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए सेलेक्ट किया है। तो इस प्रकार से आप यहाँ पर इसे ले सकते हैं, जोस बटलर को स्मॉल लीग के अंदर ले सकते हैं और यहाँ पर आप जो यहाँ पर चाहे तो आप यहाँ पर डू प्लेसिस को ले सकते हैं आप स्मॉल लीग के लिए वाइस कैप्टन के लिए, तो इन दोनों को आप यहाँ पर फिट बैठा सकते हैं। तो इस प्रकार से आपकी टीम जो है वो यहाँ पर रहने वाली है और ये टीम आपके जो कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पर बेहतरीन बैठने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर आपका टॉम टीम कॉम्बिनेशन है वो यहाँ पर आपको ठीक बैठाना होगा। तीन आप पर आप विकेट कीपर सेलेक्ट कर सकते हैं। दिनेश कार्तिक को आप चाहे तो यहाँ पर ड्रॉप कर सकते हैं, क्योंकि दिनेश कार्तिक ने अच्छा इतना फॉर्म अच्छा नहीं दिखाया है, इसकी जगह आप दूसरा खिलाड़ी सेलेक्ट कर सकते हैं। आप तीन बैट्समैन और एक ऑलराउंडर को सेलेक्ट कीजिए और चार यहाँ पर बॉलिंग सेक्शन आप ले सकते हैं। आपको यहाँ पर जो है टोटली यहाँ पर तीन तीन और एक यहाँ पर आपको सात जो है बैट्समैन लेने होंगे, क्योंकि यहाँ पर जो पिच है बैटिंग सेक्शन का पिच है, तो इस हिसाब से आप यहाँ पर सेलेक्ट कीजिएगा। धन्यवाद।